Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA. तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं insight cosmetics की एक lipstick की रिव्यू, जो कि इनसाइट ने न्यू लॉन्च किया है एंड इसे मैंने नायका से परचेस किया है। दोस्तों ये जो इनसाइट की lipstick है ये है insight professional matte lipstick, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड ये कुछ इस तरीके की कार्डबोर्ड पैकेजिंग के साथ आती है एंड इसका जो प्राइस लिया है वो है वन थर्टी फोर रुपीज़। दोस्तों आप लोग मेरी जो प्राइस है वो अच्छी तरीके से सुनते नहीं हैं एंड uh, मुझे आप लोग कमेंट पे uh, जब पूछते हैं तब मैं भूल जाती हूँ, तो आप लोग ध्यान से सुना कीजिए कि इसका प्राइस लिया है one thirty four rupees and हो सकता है आप मुझे बाद में पूछे तो मैं भूल जाऊँ, तो इसीलिए मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दिया। वन थर्टी फोर रुपीज़ इसका एम आर पी लिया है। एंड ये है insight professional matte lipstick जो कि carrot seed oil and vitamin E के साथ बना हुआ lipstick है। एंड मैंने जो शेड लिया है वो है Prestige एंड ये है थर्टीन नंबर एंड थर्टीन नंबर ये है, इसका नाम है Prestige. ये एक पिंकिश कलर मैंने लिया है, एकदम पर्पली पिंकिश कलर है, थोड़ा हिंट ऑफ ब्राउन भी है इसमें। तो मैं आपको शेड दिखा देती हूँ। एंड ये न्यू लॉन्च है इनसाइट की lipstick, ठीक है। एंड ये एक बुलेट lipstick है, ये हंड्रेड परसेंट वेगन प्रोडक्ट है एंड ये क्रिटिफाइड टॉक्सिक फ्री इंग्रेडिएंट्स के साथ आती है। एंड ये दोस्तों ये बहुत ही अच्छा एक lipstick है जो कि आपकी लिप्स को एकदम मॉइस्चराइज करने के साथ साथ बहुत ही बोल्ड कलर ये देती हैं, बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेशन के साथ आती हैं। Insight cosmetics की ये प्रोफेशनल जो रेंज है इन्होंने निकाला है, इनका फाउंडेशन, इनका कॉम्पैक्ट, इनका lipstick, इनका लाइनर, सब कुछ इन्होंने प्रोफेशनल पे ही इन्होंने निकाला है। तो मैं एक एक करके सारी चीज़ों की रिव्यू करना मैं इनका चाहूँगी एंड अगर मैं रिव्यू करूँगी तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। एंड दोस्तों ये जो lipstick है ये तो मुझे काफ़ी हद तक अच्छा लगा है एंड बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है ये lipstick एंड ये आप तीन साल तक यूज़ कर सकते हैं। ओके एंड ये हंड्रेड परसेंट वेगन प्रोडक्ट है, टॉक्सिक फ्री प्रोडक्ट है एंड uh, इसमें विटामिन ई है भरपूर मात्रा में एंड इसका जो नेम है वो है Prestige, ठीक है। एंड ये है इसका lipstick का पैकेजिंग, आप देख सकते हैं वाइट कलर की पैकेजिंग है एंड बहुत ही ब्यूटीफुल है इनकी पैकेजिंग। एंड अगर आपके पास ऐसी lipstick बहुत सारी है, अगर आप बहुत सारी खरीदती हैं तो आपको अभी शेड पहचानने में उतना प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे उसका जो शेड है वो दिख रहा होगा आपको ऊपर के साइड। एंड इन्होंने बहुत ज़्यादा लग्जूरियस पैकेजिंग करने की कोशिश किया है, जैसे कि बहुत बड़े बड़े ब्रांड पे, कलर बार पे इस तरीके की पैकेजिंग आती है lipstick के ऊपर आपको या तो फिर नीचे lipstick के नीचे आपको इसका शेड मिल जाता है इसका टेस्ट टेस्टर। एंड lipstick के नीचे भी इसका Prestige नाम लिखा हुआ है एंड थर्टीन नंबर है इसकी। एंड ये है इसकी पैकेजिंग जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है। यहाँ पे लिखा हुआ है insight professional matte lipstick and ये इस तरीके से ओपन होती है, इस तरीके से ये बंद होती हैं। तो मैं पैकेजिंग की बात करूँ तो मैं ओके ओके सा पैकेजिंग ही बोलूँगी, उतना अच्छा इनसाइट का पैकेजिंग होता नहीं है। एंड uh, मतलब इसकी lipstick की क्वालिटी जितनी अच्छी होती है उतना अच्छा तो lipstick का पैकेजिंग नहीं होता है दोस्तों। लेकिन इसकी uh, इस बार की जो पैकेजिंग है ये अच्छा हुआ है, मतलब अच्छा लगा है मुझे, उतना भी बुरा नहीं है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है ना, इनसाइट की lipstick बहुत ज़्यादा ढीला सा होता है पैकेजिंग एंड lipstick बहुत ज़्यादा हिलता रहता है। एंड पैकेजिंग के मामले में अगर आ, मतलब ढक्कन की बात करते हैं तो ढक्कन भी बहुत ज़्यादा ढीला हुआ सा रहता है। तो ऐसा इस पैकेजिंग पे मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगा है, क्योंकि ये थोड़ा बहुत ठीक ठाक ही उन्होंने दिया है। एंड ये जो कलर है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो कलर है ये कुछ इस तरीके का है, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि ये एक पिंकिश पर्पली ब्राउन हिंट मतलब इनका है थोड़ा सा कलर। एंड ये ना एवरी डे वाला कलर है, अगर आप किसी भी स्किन टोन की हैं आप इन्हें एवरी डे के लिए यूज़ कर सकती हैं। एंड दोस्तों ये जो lipstick है ये बुलेट lipstick है, ये एकदम बोल्ड कलर इसका दे आता है। एंड ये कलर एकदम बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन के साथ ये lipstick आते हैं। एंड इनसाइट के हर एक lipstick ही बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, अगर आप इन्हें यूज़ करते हैं तो आपको पता ही होगा। लेकिन ये ट्रांसफ़र प्रूफ नहीं है। एंड थोड़ा सा हल्का सा इसने ग्लॉसीनेस दिया है मुझे, हल्का सा। वो अगर आप एकदम मैट करना चाहती हैं तो थोड़ा सा पाउडर लगा के इन्हें आप मैट कर सकती हैं, या तो फिर आप इन्हें ऐसे ही छोड़ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों मैं इन्हें आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ अपने लिप्स पे। मतलब इसका जो एप्लिक एप्लीकेशन है, जब मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ अपने लिप्स पे तो ये एकदम बटरी स्मूथ इसका एप्लीकेशन है। एकदम स्मूथली ये मेरे लिप्स पे ग्लाइड हो रहा है, बिल्कुल भी आपको मेहनत करने की कोई ज़रूरत है नहीं। एकदम बटरी स्मूथ है इसका फॉर्मूला एंड बहुत ही ज़्यादा हाईली पिगमेंटेड प्रोडक्ट है।
सो, आप देख सकते हैं ये जो लिप कलर है ये थोड़ा सा हल्का सा एक शाइन दे रहा है, लेकिन ये मैट lipstick है, बिल्कुल भी उतना सा भी ग्लॉसी ग्लॉसी lipstick ये नहीं है। ये थोड़ा सा शाइन दे रहा है एंड ये शाइन को अगर आप एकदम मैट में कन्वर्ट करना चाहती हैं तो आप इन्हें थोड़ा सा टिश्यू पेपर से आप डैप कर सकती हैं, या तो फिर आप थोड़ा सा पाउडर लेके डैप कर कर लेंगी तो ये एकदम पाउडर मैट हो जाएगा। एंड इसका फॉर्मूला बहुत सुंदर है, इसका कलर भी बहुत सुंदर है। अगर आप एवरी डे में कोई कलर अप्लाई करना चाहती हैं तो ये लिप कलर आप डेफिनेटली ट्राई कर सकती हैं। एकदम ही पिंकिश पर्पली कलर है, ये हिंट ऑफ ब्राउन है एंड ये हर एक स्किन टोन पे बहुत अच्छा लगेगा, चाहे आप कोई सा भी स्किन टोन की हो। बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं कि डीपर स्किन टोन के लिए lipstick दिखा दीजिए, तो डीपर स्किन टोन के लिए ये वाला कलर परफेक्ट है। एंड अगर आप फेयर स्किन टोन की हैं तो आपके लिए तो ये वाला कलर और भी अच्छा लगेगा। डीपर स्किन टोन के लिए भी बहुत अच्छा लगेगा न्यूड कलर के हिसाब से। एंड अब जो लोग फेयर स्किन टोन के हैं उनके लिए ये थोड़ा सा बोल्ड भी लग सकता है, अगर आप थोड़ा सा लाइट करके लगाती हैं तो थोड़ा सा न्यूड में भी ये लग सकता है। एंड एवरी डे के लिए बहुत बहुत सुंदर लिप कलर है। एंड uh, इतना बढ़िया इसका पिगमेंटेशन है, इतना सुंदर इसका पिगमेंटेशन है एंड इसमें उतना भी फ्रेगरेंस नहीं है, बिल्कुल भी फ्रेगरेंस नहीं है। अगर आपको फ्रेगरेंस से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है lipstick की तो मैं आपको बोलूँगी कि इस lipstick में उतना फ्रेगरेंस बिल्कुल भी नहीं है, मतलब इसमें फ्रेगरेंस है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है। ओके एंड कलर आप देख सकते हैं, लेकिन हाँ ये ट्रांसफ़र होगी एंड uh, उतना भी uh, देर तक ये टिकेगी नहीं क्योंकि uh, ये एकदम ही मैट lipstick है, लेकिन ट्रांसफ़र प्रूफ तो नहीं है। एंड अगर आप थोड़ा सा ये शाइनिंग जो है ये थोड़ा सा आप हटाना चाहती हैं, मतलब मैट में कन्वर्ट करना चाहती हैं, थोड़ा सा आप पाउडर से सेट कर सकती हैं। अगर आपको ऐसा पसंद है तो आप ऐसा भी इन्हें रख सकती हैं। थोड़ी देर बाद ये शाइन भी चला जाएगा, lipstick और सेट हो जाएगी। lipstick को सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पाँच सात मिनट थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप थोड़ा सा अगर इन्हें टाइम देंगी तो ये और सुंदर होगा।
वैसे तो मैं lipstick ब्रश से अप्लाई करती हूँ एंड अभी मैंने आपको दिखाने के लिए बस ऐसे ही अप्लाई किया। मतलब जो है वो ही मैंने आपको अप्लाई करके दिखाया है। वैसे तो मैं थोड़ा सा मैट करती हूँ lipstick को अपनी तरीके से एंड ब्रश से अप्लाई करती हूँ लगाने के बाद थोड़ा सा मैं, लेकिन अभी मैंने फ़िलहाल आपको ऐसे दिखाया। बहुत सारे लोग ऐसे भी lipstick अप्लाई कर लेते हैं बिना मैट किए एंड ऐसे ही बिना ब्रश के, तो आप ऐसे भी इन्हें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, कलर आप पास से देख सकते हैं कितना सुंदर लिप कलर है। एंड ये है मेरी लिप कलर जो कि बहुत ही सुंदर कलर है, ठीक है। एंड ये है इसका रिव्यू दोस्तों। ये न्यू लॉन्च प्रोडक्ट है इनसाइट की lipstick जो कि vitamin E and carrot seed oil के साथ ये आती है। प्रोफेशनल lipstick है ये, प्रोफेशनल मेकअप इन्होंने लॉन्च किया है जो कि हाईली पिगमेंटेड के साथ ये प्रोडक्ट इन्होंने लॉन्च किया है एंड बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। वन थर्टी फोर रुपीज़ इसका एम आर पी लिया है एंड, uh, डिस्काउंट चलता रहता है, आप नायका पे जाके चेक कर सकते हैं। इनका और एक शेड मैंने लिया है, उनका रिव्यू इसके बाद आएगा, आप उन्हें भी डेफिनेटली देखिएगा मेरी चैनल पे। एंड ये रहा आज का वीडियो, ये रहा आज का lipstick की, uh, hand swatches and lip swatches आप देख सकते हैं। एंड पैकेजिंग की बात करूँ तो थोड़ा सा और अच्छा होना चाहिए था। एंड ओवरऑल कलर बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, कलर रेंज इनका बहुत अच्छा है एंड इन पे कोई खुशबू नहीं है जो आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट करे। एंड कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो भी बहुत सुंदर है। सो, मुझे तो काफ़ी हद तक अच्छा लगा है, आपको कैसा लगा है आप मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। And please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय एंड खुश रहिए, हैप्पी रहिए। एंड ये lipstick डेफिनेटली ट्राई कीजिए एंड ये कलर मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी दोस्तों। सो बाय बाय। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहती थी कि ये, अ, lipstick जो है इसे मैंने मैट कर लिया है एंड मैट होने के बाद ये कुछ इस तरीके का लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है आप, अ, देख सकते हैं, बिल्कुल भी शाइन नहीं है एंड ये स्टे भी करेगा बहुत टाइम तक। एंड ये ना डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड प्रोडक्ट है, ये मैं बोलना आपको भूल गई थी। एंड, अ, सो बस इतना ही एंड देख सकते हैं आप। ओके, सो ये प्रोडक्ट आप डेफिनेटली ट्राई कीजिए, बट, uh, अगर आपको बहुत ज़्यादा मैट पसंद है तो आप इन्हें मैट कर सकती हैं। तो या बाय।